हेलो व्यूअर्स, आज की वीडियो रिपोर्टिंग सेगमेंट पर है। मेरे नेबर का ये प्लांट ख़राब हो गया था, उन्होंने मेरे से हेल्प मांगी। ये मैं आपको दिखाऊं। ये उनका सिम्बीडियम ऑर्चिड का खूबसूरत प्लांट है। आज मैं इसकी रिपोर्टिंग कर दूंगी और आपको इसके केयर और टिप्स भी बता दूंगी। ये आप देख रहे हैं इसकी जड़ें, इसकी रूट्स कितनी नीचे तक निकल गई हैं और ये मेरे से अब निकल नहीं रहा है, क्यों इसका पोट जो है बहुत छोटा है। मैं पोट लूँगी बड़ा और उसकी सॉइल भी मैंने तैयार कर ली है, वो मैं आपके साथ सभी शेयर करूँगी। ये मैंने पोट से निकाल लिया और आप देखें इसकी रूट्स कितनी एक दूसरे के बीच में हो चुकी हैं। तो इसकी मैं अब रिपोर्टिंग करके दिखाऊंगी आपको। इसकी आप रूट्स देखें कितनी गहरी है और मैंने इसमें इसके अंदर से बहुत कुछ निकाल दिया। एक दूसरे के साथ ये बिल्कुल गुथे हुए हैं। और सिम्बीडियम orchid plant के बल्ब होते हैं, ये बल्ब हैं इसके। तो और इसकी रिपोर्टिंग आप साल में 2 साल के बाद एक बार ज़रूर कर दें। इनको तो लग रहा है, हमारे नेबर को तो लग रहा है कि इन्होंने कई सालों से इसकी रिपोर्टिंग नहीं की। स्प्रिंग सीजन में फ्लावर आने के बाद रिपोर्टिंग कर दें, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। इसे देखिए आप, इसके ये कुछ बल्ब बिल्कुल डैमेज हो चुके हैं, या आप देखें। और आपको मैं दिखाऊंगी बिल्कुल इसकी अच्छी तरह से रिपोर्टिंग करके। और ये आप देख रहे हैं, ये इसका नया बल्ब शूट की तरह निकल रहा है, जो हमारे लिए एक नई प्लांट की जगह लेगा। और ये जो डैमेज हो चुके हैं हमारी ये बल्ब, इनको मैं फेंक दूंगी। इन सबको मैंने अलग कर लिया है। और ये जो डैमेज पत्तियाँ हैं उनकी मैं कटिंग कर दूंगी। और मैं एक अपने गार्डनिंग करने वाले दोस्तों के लिए एक बात ज़रूर बताऊंगी। यहाँ पर Australia में जो ये डैमेज हो चुकी हैं रूट्स, प्लांट्स, जो वृक्षों की छाल है वो उसके लिए ये मल्च के काम लेते हैं। ये मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा बहुत कुछ सीखा है, वो मैं सब आपके साथ धीरे धीरे शेयर करती रहूँगी। ये जो डैमेज हो चुकी हैं रूट्स और पत्तियाँ, उनको ये मल्च के में काम लेते हैं। अगर मैं किसी गार्डन में गई तो मैं दिखाऊंगी, यहाँ तकरीबन सब गार्डन में। तो इससे क्या होता है मल्च करने से कि जो हमारे एक्स्ट्रा वीड्स हो जाते हैं, जैसे खरपतवार, जिसे हम खरपतवार कहते हैं, तो वो खरपतवार की समस्या नहीं रहती। तो ये आप फेंके मत, ना ही मैं इसको बीन में डाल के आऊँगी, मैं इसको गार्डन की सॉइल में ही ऊपर की सतह बना दूँगी, मल्च के काम आएगा। इस प्लांट को फर्टिलाइज़र आप NPK 20-20-20, half water और हाफ NPK डाल के इसको अप्लाई करें, इसमें अप्लाई करें। और वाटर इसको गर्मियों में एक टाइम खूब वाटर दें, सर्दियों में कम दें। 10 से 15 के बीच इसको टेम्परेचर चाहिए। फिर इसकी फ्लावरिंग आप देखेंगे, बहुत अच्छी इसकी फ्लावरिंग होगी। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर मेरे साथ शेयर करें। Thanks.